नेपाल की rajdhani kathmandu में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय विराट hindu sammelan के मद्देनजर नेपाल विश्व हिंदू महासंघ के उपाध्यक्ष arjun prasad vastola आज गोरखपुर में पत्रकारों से रूबरू हुए। श्री वास्तोला ने कहा कि नेपाल pairanik kaal से ही hindu rastra रहा है, लेकिन कुछ कम्युनिस्टों और विदेशी शक्तियों के छल की वजह से आज धर्मनिरपेक्ष घोषित किया गया है। आज के समय नेपाल में 83% hindu हैं, jain, sikh और baudh मिलाकर कुल 94% हैं। उन्होंने कहा कि नेपाल में संविधान में हिंदू का कोई नाम नहीं है। नेपाल में 2 दशक पहले अंतर्राष्ट्रीय विराट hindu sammelan हुआ था और अब उसी के तर्ज पर october month के 20, 21 और 22 को अंतर्राष्ट्रीय विराट hindu sammelan नेपाल में आयोजित होगा, जिसमें 100 से ज्यादा देशों में रहने वाले हिंदू shirkat करेंगे।
मैंने कई आम सभाओं में घोषणा की, अगर कोई नेपाल के संविधान में हिंदू शब्द दिखाएगा तो मैं उसे 1,25,000 में अपना व्यक्तिगत पुरस्कार दूंगा। और स्थिति ये है, तो इस स्थिति से पार पाने के लिए या निपटने के लिए बोलिए, हम लोगों ने क्यों न 1981 और 1988 में नेपाल में अंतर्राष्ट्रीय विराट हिंदू महासम्मेलन हुआ था, उसी तर्ज पे ये 2016 में अंतर्राष्ट्रीय विराट हिंदू महासम्मेलन करने का फैसला किया। उसी सिलसिले में गोरखनाथ पीठाधीश्वर महंत आदित्यनाथ जी महाराज, सांसद लोकसभा भारत, इनसे मेरी टेलीफोन चर्चा हो रही थी और उन्होंने मुझे बुलाया। आज सुबह मीटिंग हुई और उस मीटिंग से ये निर्णय लिया गया कि अक्टूबर 20, 21, 22 को एक अंतर्राष्ट्रीय विराट हिंदू महासम्मेलन नेपाल में आयोजन किया जाएगा। विराट हिंदू महासम्मेलन की आयोजना जो है विश्व हिंदू महासंघ अंतर्राष्ट्रीय समिति करेगी, उसका सह संयोजक जो है विश्व हिंदू महासंघ भारत रहेगा। इस तरह से नेपाल और भारत के संयुक्त प्रयास में एक अंतर्राष्ट्रीय विराट हिंदू महासम्मेलन किया जाएगा और उसमें 100 से ज्यादा देश के में रहने वाले हिंदू प्रतिनिधित्व करेंगे। और विश्व हिंदू महासंघ सिर्फ हिंदुओं का न हो करके बुद्ध, jain और sikh का भी अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है। ये चारों धर्म को ओमकार परिवार मानता है और इसका ये छाता संगठन है। इस नाते विश्व के 33% जनसंख्या जो है ओमकार परिवार की है, जिसमें 178 करोड़ हिंदू हैं, 52 करोड़ बौद्ध हैं, 10 करोड़ जैनी हैं और 7 करोड़ से कुछ ऊपर sikh धर्म के अनुयायी हैं। ये सबका ये छाता संगठन है और ये अगर आप जोड़ें तो करीबन विश्व की जनसंख्या की 29% जनसंख्या बनती है ये। तो इस नाते ये जो सम्मेलन होगा ये चार विषयों पे मुख्य रूप से केंद्रित रहेगा। पहला विषय रहेगा, आज जो नेपाल विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र था उसको पुनः हिंदू राष्ट्र कायम करने के लिए वहाँ उस सम्मेलन से एक प्रस्ताव पारित होगा। दूसरे नंबर पे भारत का राम मंदिर का मामला बहुत दिनों से अटका हुआ है। अभी खुशी की खबर है कि मोदी जी ने अमेरिका से मोहनजोदड़ो हड़प्पा से आई हुई चोरी हुई मूर्तियां अमेरिका से वापस लाए और कल को कोहिनूर भी जरूर वापस आएगा, क्योंकि अब ये सिलसिला शुरू हो गया। तो जब ये चीजें वापस आ रही तो राम मंदिर कौन सा बड़ा बात रह गया, वो तो निश्चित रूप से बनेगा।